नहाए खाए के साथ चार दिवसीय लोक आस्था के महापर्व छठ पूजा की शुरुआत हो चुकी है। छठ पूजा के पहले ही दिन काफी संख्या में छठ व्रती गंगा घाटों पर पहुंचकर स्नान करने के साथ ही व्रत की शुरुआत किए। वहीं गंगा किनारे पहुंची छठ व्रतियों के छठ के गीतों से पूरा वातावरण भक्तिमय बन गया है। व्रती महिलाओं ने बताया कि बड़े ही शुद्धता एवं पवित्रता के साथ इस पर्व को मनाना होता है। जो भी इंसान की मनोकामना होती है वो पूर्ण होती है। वहीं गंगा घाट पर मौजूद पुजारी लाला बाबा ने बताया कि बक्सर का रामरेखा घाट काफी मशहूर है। केवल बिहार ही नहीं, दूसरे प्रदेश के भी छठ व्रती काफी संख्या में यहां आते हैं। हम आपको बताते चलें कि छठ पूजा के दौरान लोगों के पूजा का प्रसाद बनाने के लिए उत्तर प्रदेश के कई लोगों द्वारा बक्सर के रामरेखा घाट पर गोईठा की बिक्री के लिए पहले से ही गोईठा का टाल लगाया गया है। आम दिनों में जहां एक रुपए में पांच गोईठा मिलता था, वहीं आज इसकी कीमत बारह रुपए दर्जन हो गई।
ये चार दिन का महापर्व है। आज जो है जो है नहाए खाए औरतें लोग कद्दू का सब्जी और चावल और कल जो है खरना का प्रसाद खीर और रोटी खा खा करके वो लोग व्रत करते
ये जो रामरेखा घाट है काफी प्रचलित घाट है।
जी जी।
यहाँ पर कितने संख्या में लोग आते हैं और क्या बक्सर के ही लोग आते हैं या फिर बाहर के भी लोग आते हैं?
नहीं नहीं लाखों लाख के यहाँ दूर दराज से लोग आते हैं यहाँ भी भीड़ होता है लोकल भी लोग आते हैं। जैसे कि बगल में उत्तर प्रदेश है वहाँ से भी लोग आते हैं। जो अगल बगल सीमावर्ती ज़िले हैं वहाँ से लोग भी आते हैं रामरेखा घाट पे छठ करने के लिए।
क्या व्यवस्था है यहाँ पे?
यहाँ बहुत अच्छा नगर परिषद और जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन भी करती है रामरेखा घाट पे।
क्या नाम है बाबा आपका?
हमारा नाम अमरनाथ पांडे उर्फ लाला बाबा गंगा आरती मुख्य पुजारी रामरेखा घाट बक्सर बिहार।